पर दूसरी बात मैं यह बोलना चाहता हूंगी पहले लिए लेटर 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 इस चाहिए तो सब्सक्राइब कर लो अच्छा यहां पर जो खबर आ रही है ना वो थोड़ी तुम लोग को डिसेपोइंटिंग लगेगी पर बाद में खुशी भी होगी वो इसलिए क्योंकि देखो अभी GTC खतम हो चुक है और तुम लोगों को मतलब में जो तुम्हारे गेमिंग ग्राफिक कार्द होते ना उनकी कोई न्यूस देखने को नहीं मिली होगी अब तुम लोग सोचोगे यार GTC भी खतम होगी यार नए ग्राफिक कार्द आए नहीं तो यानि अब हम पास्कल सीरीज को ही ले लेते हैं तो यहां पर मैं तुम्हें सा करेक्ट करना चाहूंगा देखो गाई बहुत पहले हमने खबरों में सुना था कि सैमसंग ने जो है वो GDDR6 का मेमरी प्रोडक्शन शुरू कर दिया है अब हम सुन रहे हैं SK Hynix ने भी शुरू कर द जातर major manufacturers यहीं है तो आपके जो असूस वगेरा है MSI यह गिगावाइट है वो लोग नहीं बनाते हैं यह लोग बनाते हैं और फिर वो लोग इनसे करीते हैं तो यहां पर कबर यह आ रहे है कि आपके जो ग्राफिक्स कार्ड होंगे latest gaming gaming के उनका नाम पहली बात तो 2080 Ti यह 20 70 Ti नहीं होगा बल्कि 1180 और 1170 Ti होगा मतलब जो भी होगा 1180, 1170, 1160, 1150 Ti, 1150 इस ताइप के नाम होगे 2080, 2080 Ti यह बागेर नहीं होगा दूसरी बात वो जुलाई में आएंगे ऐसी खबर आ रही है और तीसरी बात यहां पर देखो यह निकल के आ रही है कि अगर आपके ग्र दूरत नहीं है क्योंकि उस वक्त जो है वो सिफ दो ग्राफिक काड लॉंच होंगे बड़े बड़े जो होते हैं जैसे 1180 और 1170 और तुमारे जो बजट ग्राफिक्स काड होते है जैसे अभी बजट में क्या है तुमारा 1030, 1050 Ti है न तो उसी का 1150, 1130 वगेरा जो हो इतनी जल्दी लॉंच होंगे वो बाबाद में लॉंच होंगे और मार्केट में तुम्हें कब देखने को मिलींगे वो फिर एक-दो महीने बाद तो उसी साब से लगाड़ो मतलब तुमारा यह पूरा साल जो है वो चला गया है तो अगर तुम्हें पासकल सीरीज का करना ही अग में भी 8GB और 16GB के वेरियेबल मेमरी कैपेसिटीज में लॉंच हो सकते हैं जो कि यह तो फिर भी बात की बात है पहले लॉंच हो जाए वही बड़ी बात है ठीक है और GDDR6 के साथ लोंच होंगे तो मेमरी स्पीड जो तुम्हें अच्छी देखने को मिल जाएगी और यहां यानि मेमरी जो हैं वह बीस परसेंट ज्यादा चार्ज कर रहे हैं तो अब उसका जो भी जितने भी बीस परसेंट इन मैंफेक्टर को अपनी जेप से देना पड़ रहा है वो तुम लोग से वसूलिंगे तो यानि ग्राफिक्स काट तुम्हें MSRP पे देखने को नहीं मिले उनसे थोड़े ऊपर ही देखने को मिलेंगे क्या पता और ज्यादा ऊपर देखने को मिल जाए क्योंकि माइनिंग क्रेश तो वैसे भी चली रहा है और मेरे जून-जुलाई में है इसलिए लिए लाउंच हुए क्योंकि अगर तुम्हें ध्यान हो तो पास्कल सीरीज भी पास्कल सीरीज यह जायद मेरे खाल से मे जून में रिलीज हुई थी तो मेरे काल थे यह भी उसी के आसपास कोई इवेंट वागे यह लोग रखेंगे और उसमें यह लोग लॉंच हरेंगे क्योंकि वैसे भी अभी मेंबरी की शॉर्टिश चल रहे है तो अगर यह लोग अभी अनाउंस कर देते तो इन लगभख अगले महीने से यह उसके अगले महीने से जो है वो इसको जो है वो इसके क्या कहते हैं शिपिंग यह डिलीवरी यह फिर मास्स प्रोडक्शन शूरू करना पड़ता जिसकी मुझे लगता भी इनकी इतनी अवकात है क्योंकि वैसे वर क्राफिक कार्ड मेंवेक्चर खरीद रहें मुल्कि सेमसंग ए एपल जैसे जितने भी स्मार्ट फॉन मेंवेक्चर यह नहीं पर वह लो जाए और आजकल फोन चलाने वाले ज्यादा लोग है तो इस तरीके से मैमरी की शॉटेज चल गी है और यहीं पर यह लोग कहरें यह 20% more cost होगी, यह cost 20% ज्यादा होगी, जो graphic card 100 रपे का था, वो 120 का होगा, तो यानि तुम्हें ज्यादा कीमत देखने को मिल सकती है, और इंडिया में तो 18% GST और देना पड़ता है, तो देख लो भीजा, तुम्हें कितने का यह graphic card पड़ते हैं, और कितने तुम्हें actualist की क करना है, तो पास्कल सीरीज के सबस्ते होने का वेट करो, नए graphic card का वेट मत करो, क्योंकि वो जुलाई में आएंगे, और वो जुलाई में भी तुम्हारे flagship graphics card आएंगे, जैसे 1180, 1170, तुम्हारे 1050, 1060, 1030 अगरे नहीं आने वाले हैं, वो और बाद में आएंगे, तो इंत दिजार करना है, ठीक है, तो दन्यवाद बबाए, टेक क्यार गईस,